चेर परसन महोद्या महत्मा गांदी नरेगा जिसका कुछ साल पहले कई लोगों ने मजा कुराया था उसी मनरेगा ने कोविट और बार बार के लोकडाउन में प्रभाविट करूरों गरीब परिवारों को ठीक समय पर सहायता प्रदान करते हुए सरकार के बचाव में एक सारतक भूमिका निबाए है फिर भी मनरेगा के लिए अबंतित बाजित में लगातार कतोती की जारी ही है जिसके कारण काम मिलने और समय पर मज़दूरी के बुक्तान की कानूनी गरंटी कमजोर पर रही है इस साल मनरेगा का बाजित 2020 की तुलना में 35% कम है जबकि बेरुजगारी लगातार बढ़ रही है बाजित में कतोती से कामगारों के बुक्तान में देरी होती हैं जिससे मनिय सुप्रीम कौर्ट में फॉर्स्ट लेबर माना है इसी वर्ष 26 मार्च को सभी राजियों ने इस योजन के तहट अपने खाते में नकरात्मक संतूलन दिखाया है जिसमें कामगारों को भुक्तान का लगबग पांच हजार करूर रुपए बखाया है चेरपरसन महोदिया अभी हाल में सभी राजियों से कहा गिया है कि उनके सलाना श्रम बाजिट को तब तक मन्जूरी नहीं दी जाएगी जब तक कि वे लोगपालों की न्युक्ती और सोशल आउडिट से संबंतित शर्तों को पूरा नहीं करेंगे सोशल आउडिट को निश्चित रूप से प्रभाविद बनाया जाना चाहिए लेकिन इसे लागो करने में कमियों को आधार बना कर इस योजन के लिए पैसे का अवंतन रोक कर कामगारों को दंदिट नहीं किया जा सकता है यह अनुचित है और अमन्दिय सरकार को इसमें बादा डालने के बज़ए इसका समधान निकालना चाहिए चेर परसन महोदिया ग्राम सबाद्वारा सोशल आउडिट पर कोई समझोता नहीं किया जा सकता है इसलिए मैं आपके माध्यम से केंद्र सरकार से आग्रा करती हूँ कि पहला मन्रेगा के लिए उचित बाजित का अबांतन किया जाए दूसरा काम के पंद्रा दीनों के बितर कामगारों को मज़दूरी का बुक्तान सुनिश्चित हो तीसरा मज़दूरी बुक्तान में देरी की स्थिती में कानूनी तोर पर मुवदे का बुक्तान भी सुनिश्चित हो और इसके साथ ही राजियो की वार्शिक कारिय योगजनाओ को बिना किसी देरी के तुरंट निर्दारिट किया जाए धन्यवाद